के इस वीडियो में हम बात करेंगे Bhabha atomic research centre BARC की न्यू रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन के बारे में और इसकी एलिजिबिलिटी कंडीशंस के बारे में। तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो ये बार्क ने नोटिफिकेशन जारी किया है, ये फ्रेंड्स आपके ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म है, जो कि फ्रेंड्स वेरियस साइंटिफिक या टेक्निकल पोस्ट के लिए जारी किया गया है डीएई में। तो यहाँ पर जो ये नोटिफिकेशन है zero three slash दो हज़ार तेईस स्लैश बार्क है, जिसके लिए आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं बाईस मई दो हज़ार तेईस तक। तो यहाँ पर जो ये नोटिफिकेशन है ये फ्रेंड्स बार्क की ऑफिशियल वेबसाइट पर आपको देखने को मिल जाएगा। बात करेंगे इस वीडियो में बार्क नोटिफिकेशन 2023 की डिटेल्स के बारे में। और इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें, जिससे आपको आने वाली सारी अपडेट्स मिल सके। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, ये इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन है, जिसमें government of India, department of atomic energy, Bhabha atomic research centre, इसमें फ्रेंड्स यहाँ पर एडवर्टाइजमेंट नंबर जीरो थ्री स्लैश दो हज़ार तेईस आपकी जारी की गई है। इसमें ओपनिंग डेट जो है फॉर्म को अप्लाई करने की वो 24 अप्रैल 2023 है। लास्ट डेट जो है अप्लाई करने की वो 22 मई 2023 आपकी रहेगी। तो 24 अप्रैल 2023 सुबह 10 बजे से आपके फॉर्म के अप्लाई लिंक एक्टिवेट हो जाएंगे और जैसे ही इसका अप्लाई का लिंक एक्टिवेट होगा, फॉर्म अप्लाई का वीडियो भी आपको प्रोवाइड कर दिया जाएगा, जिसमें आप step by step process check कर पाएंगे कैसे फ्रेंड्स आप इसमें जो है आवेदन कर सकते हैं ऑनलाइन। इसके अलावा friends eligible Indian citizen apply कर सकते हैं, आप किसी भी स्टेट के निवासी हैं आप इसमें अप्लाई कर पाएंगे। ऑल इंडिया वैकेंसी यहाँ पर आपकी ये रहती है। अब बात करते हैं इसके फर्दर डिटेल्स के बारे में। सबसे पहले फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए दो तरह की वैकेंसीज है, एक है डायरेक्ट रिक्रूटमेंट, एक है आपकी ट्रेनिंग स्कीम। दोनों ही आपकी परमानेंट जॉब है। डायरेक्ट रिक्रूटमेंट में फ्रेंड्स टेक्निकल ऑफिसर सी की वैकेंसी जो है इसमें आपकी एक सौ इक्यासी वैकेंसी रहेंगी। ग्रुप ए का क्लासिफिकेशन है, पे लेवल लेवल टेन का रहेगा और एंट्री जो पे है वो छप्पन हजार सौ रुपये आपकी रहेगी। साइंटिफिक असिस्टेंट बी की बात करें तो फ्रेंड्स सात वैकेंसी है, ग्रुप बी की वैकेंसी है, लेवल सिक्स का पे लेवल है, पैंतीस हजार चार सौ रुपये आपका एंट्री पे रहेगा। टेक्नीशियन बी के लिए फ्रेंड्स चौबीस वैकेंसीज है, ग्रुप सी का क्वालिफिकेशन है। इसके अलावा पे लेवल थ्री का रहेगा, इक्कीस हजार सात सौ रुपये आपकी यहाँ पर सैलरी रहेगी। इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट वैकेंसी है स्टिपेंडरी ट्रेनिंग कैटेगरी वन। इसमें फ्रेंड्स आपकी एक हजार दो सौ सोलह वैकेंसीज है। पहले साल जो स्टिपेंड है वो आपको चौबीस हजार मिलेगा और सेकंड ईयर आपको छब्बीस हजार रुपये मिलेगा। इसके बाद कैटेगरी टू जो वैकेंसी है जो कि स्टिपेंडरी ट्रेनिंग की है, इसमें आपकी दो हजार नौ सौ छियालीस वैकेंसीज है, जिसमें फ्रेंड्स पहले साल आपका बीस साल बीस हजार रुपये का आपका स्टिपेंड रहेगा और सेकंड साल जो है बाईस हजार का स्टिपेंड आपका रहेगा। तो ये फ्रेंड्स वैकेंसीज है जो कि फ्रेंड्स आप अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर आप चाहें तो मल्टीपल पोस्ट के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि ये जो जानकारी है आपको नोटिफिकेशन में ही देखने को मिल जाती है। अब बात करते हैं इसके डिटेल ऑफ वैकेंसीज की। तो सबसे पहले फ्रेंड जो डायरेक्ट रिक्रूटमेंट है टेक्निकल ऑफिसर सी, इसमें फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपको नीचे जानकारी दी गई है डिसिप्लिन, पोस्ट कोड की और कितनी वैकेंसीज है किस कैटेगरी में, और उसके बाद डिग्री जो कि आपकी मिनिमम सिक्सटी परसेंट मार्क्स के साथ होनी चाहिए। तो यहाँ पर देखिए एमएससी आपके पास है या बीई बीटेक आपके पास है, आप इसमें आवेदन कर सकते हैं रिलेवेंट डिसिप्लिन में। इसके अलावा फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपको और डिसिप्लिन देखने को मिल जाते हैं और साथ में आपको बीई बीटेक की जानकारी आपको दी गई है। तो ज्यादातर इन पोस्ट में एमएससी या फ्रेंड्स आपके बीटेक या बीई आपके एप्लीकेबल होंगे। रिलेवेंट डिसिप्लिन में आपने यहाँ पर क्वालिफिकेशन की है, आप अप्लाई कर सकते हैं। लाइब्रेरी एंड इन्फॉर्मेशन साइंस में भी मास्टर आपका जो है लाइब्रेरी साइंस में होना चाहिए और चार साल का एक्सपीरियंस आपका रिक्वायर्ड रहता है।
इसके बाद फ्रेंड्स नीचे आपको यहाँ पर साइंटिफिक असिस्टेंट बी की वैकेंसी दी गई है, जिसमें बीएससी आपका फूड टेक्नोलॉजी, होम साइंस या न्यूट्रिशन में होना चाहिए। इसमें आपकी सात वैकेंसीज रहती हैं। टेक्नीशियन बी की बात करें तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए एसएससी पास आउट होना, साथ में second class boiler attendant certificate technician B के लिए आपका रिक्वायर्ड रहेगा अप्लाई करने के लिए। इसके बाद है कैटेगरी वन स्टिपेंडरी ट्रेनिंग। अब यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स आपको डिसिप्लिन मिल जाता है, इसमें भी फ्रेंड्स डिग्री या डिप्लोमा में सिक्सटी परसेंट मार्क्स आपके होने चाहिए। इसमें आपके बीएससी आपके रिक्वायर्ड रहेगा और या फ्रेंड्स आपका जो बीएससी है वो बायो साइंस में, बायोकेमिस्ट्री में, लाइफ साइंस में आपका जो है आपके पास, या केमिस्ट्री में है या फिजिक्स में है, कंप्यूटर साइंस में है, एग्रीकल्चर में है, हॉर्टिकल्चर में है, आप आवेदन कर सकते हैं। कुछ पोस्ट के लिए फ्रेंड्स डिप्लोमा रिक्वायर्ड है तो डिप्लोमा भी देखिए आपका chemical, electrical, electronics, electronics and communication या आपका मैकेनिकल में, मेट्रोलॉजी में, आर्किटेक्चर में, सिविल, ऑटोमोबाइल में है तो आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। तो इसकी यहाँ पर फ्रेंड्स जो आपकी जानकारी है वो आपको क्वालिफिकेशन की दी गई है। इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट जो पोस्ट है वो है कैटेगरी टू स्टिपेंडरी ट्रेनिंग। अब यहाँ पर देखिए ट्रेड जो आपको दी गई है इसमें आपका एसएससी मतलब टेंथ, जिसमें साइंस एंड मैथमेटिक्स आपके पास होनी चाहिए, सिक्सटी परसेंट मार्क्स के साथ आपका ये रिक्वायर्ड रहेगा, प्लस में ट्रेड सर्टिफिकेट आपका रेस्पेक्टिव ट्रेड में आपके पास होना जरूरी है। ऐसे ही नीचे भी फ्रेंड्स आपको यहाँ पर ट्रेड दी गई है जिसमें टेंथ प्लस में आईटीआई सर्टिफिकेट आपका यहाँ पर रिक्वायर्ड रहेगा। इसके बाद प्लांट ऑपरेटर की जो वैकेंसी है इसमें आपका ट्वेल्थ, जिसमें आपके पास physics, chemistry and mathematics sixty percent marks के साथ है। लेबोरेटरी में फ्रेंड्स आपका यहाँ पर सेम आपका एचएससी मतलब ट्वेल्थ फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथमेटिक्स में और बायोलॉजी में सिक्सटी परसेंट मार्क्स के साथ है। और डेंटल टेक्नीशियन के लिए फ्रेंड्स एचएससी जिसमें आपके पास साइंस हो सिक्सटी परसेंट मार्क्स के साथ और दो साल का डिप्लोमा आपके पास डेंटल काउंसिल ऑफ इंडिया का होना चाहिए, तो ही आप इसमें एप्लीकेबल होंगे अप्लाई करने के लिए। इसके बाद फ्रेंड्स देखिए ट्रेड अप्रेंटिसशिप थ्रू, अब यहाँ पर जहाँ पर भी आपको ये स्टार लगा मिलेगा वहाँ पर देखिए नेशनल ट्रेड सर्टिफिकेट एनटीसी जो कि सिर्फ आईटीआई पास आउट हो और ये दो साल की ड्यूरेशन का आपका होना चाहिए। और या friends national apprenticeship certificate NAC जो कि दो साल की ड्यूरेशन का आपने किया हुआ हो, या एनटीसी आईटीआई पास आउट आप है और एक साल की ड्यूरेशन आपने आईटीआई की है और एक साल का आपके पास एक्सपीरियंस है, या आपके पास एक साल का आईटीआई है और एक साल का फ्रेंड्स आपने अप्रेंटिसशिप किया हुआ है, आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। तो ये जानकारी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती है। इसके बाद फ्रेंड्स फिजिकल स्टैंडर्ड देखिए जो ट्रेनिंग स्कीम है उसके अंतर्गत मिनिमम हाइट जो है वो 160 सेंटीमीटर, मिनिमम वेट जो है 45.5 किलोग्राम होना चाहिए। एज लिमिट की बात करें तो क्लोजिंग डेट 22 मई पर काउंट किया जाएगा। टेक्निकल ऑफिसर के लिए 18 से 35 साल, साइंटिफिक असिस्टेंट के लिए 18 से 30 साल, टेक्नीशियन बी के लिए 18 से 25 साल, कैटेगरी वन स्टिपेंडरी ट्रेनिंग के लिए उन्नीस से चौबीस साल और कैटेगरी टू स्टिपेंडरी ट्रेनिंग के लिए अठारह से बाईस साल आपका एज क्राइटेरिया रहेगा और ये जनरल के लिए है। अगर आप OBC, SC, ST, PH candidate हैं, एक्स सर्विसमैन है तो आपको अपर एज में छूट मिल जाती है। अब बात करते हैं फ्रेंड्स इसके सिलेक्शन प्रोसेस की, तो आपका सिलेक्शन कैसे होगा। टेक्निकल ऑफिसर के लिए फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए सिलेक्शन जो है वो आपके इंटरव्यू के बेसिस पर होने वाला है। इसके बाद साइंटिफिक असिस्टेंट बी और कैटेगरी वन स्टिपेंडरी ट्रेनिंग के लिए आपका देखिए कंप्यूटर बेस्ड स्क्रीनिंग टेस्ट होगा एक घंटे की ड्यूरेशन का। इसमें फ्रेंड्स आपके चालीस मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होंगे, हर एक क्वेश्चन के लिए तीन नंबर आपको मिलेगा और रॉन्ग आंसर के लिए आपके एक नंबर डिडक्ट कर लिए जाएंगे। इसका फ्रेंड जो सिलेबस है वो फ्रेंड्स डिप्लोमा या बीएससी लेवल का आपका रहेगा। इसके बाद फ्रेंड्स आपकी स्क्रीनिंग होगी, शॉर्टलिस्टिंग किया जाएगा आपको इंटरव्यू के लिए और उसके बाद आपका इसमें फाइनल सिलेक्शन होगा। कैटेगरी टू स्टिपेंडरी ट्रेनिंग या टेक्नीशियन बी के लिए आपका देखिए प्री, एडवांस और स्किल टेस्ट होने वाला है। इसमें देखिए जो प्री टेस्ट है इसमें फ्रेंड्स आपके देखिए पचास मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होंगे, एक घंटे की ड्यूरेशन होगी, हर एक क्वेश्चन तीन नंबर का है और नेगेटिव के लिए एक नंबर आपके कटेंगे। मैथमेटिक्स के बीस क्वेश्चन, साइंस के बीस क्वेश्चन, जनरल अवेयरनेस के दस क्वेश्चन आपके होंगे। इसके बेसिस पर आपको बुलाया जाएगा एडवांस टेस्ट के लिए। इसमें भी आपका पचास मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होंगे, दो घंटे की ड्यूरेशन का ये होगा, हर एक क्वेश्चन के लिए तीन नंबर और नेगेटिव के एक नंबर आपके कटेंगे। इसके बाद देखिए मेरिट लिस्ट जो है फ्रेंड्स वो स्टेज टू के बाद तैयार की जाएगी और इसके बाद आपका स्किल टेस्ट होगा। स्किल टेस्ट क्लियर करने के बाद ही फ्रेंड्स आपका इसमें जो फाइनल सिलेक्शन होने वाला है।
आप कैसे अप्लाई कर सकते हैं तो BARC online exam dot com की इस ऑफिशियल जो वेबसाइट है वहां से आपको इसमें आवेदन करना है। इसके लिए फ्रेंड्स आपको यहाँ पर कहा गया है कि आपको इंस्ट्रक्शंस को पढ़ना है और उसके बाद भी आप इसमें आवेदन कर पाएंगे। आपको एक पोस्ट के लिए एक ही आवेदन करना है, पर आप मल्टीपल एप्लीकेशन फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं हर एक पोस्ट के लिए। अगर आप अलग अलग पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो हर एक पोस्ट के लिए आपको अलग अलग अप्लाई यहाँ पर करना होगा। इसके बाद फ्रेंड्स फोटोग्राफ, सिग्नेचर, डॉक्यूमेंट्स जो भी रिक्वायर्ड है वो आपको देना होगा। जैसे मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में कहा, फॉर्म अप्लाई का वीडियो भी आपको प्रोवाइड कर दिया जाएगा। एप्लीकेशन फीस क्या है तो ये जनरल ओबीसी के लिए फीस है, टेक्निकल ऑफिसर के लिए पाँच सौ रुपये, साइंटिफिक असिस्टेंट के लिए डेढ़ सौ रुपये, टेक्नीशियन के लिए सौ रुपये, कैटेगरी वन स्टिपेंडरी ट्रेनिंग के लिए डेढ़ सौ रुपये और स्टिपेंडरी ट्रेनिंग कैटेगरी टू के लिए सौ रुपये आपको देनी होगी। S C, S T, P H, women या एक्स सर्विसमैन कैटेगरी को यहाँ पर छूट मिल जाती है, कोई भी फीस पे करने की जरूरत नहीं है। आपका सेंटर ऑफ एग्जाम क्या होगा तो सेंटर ऑफ एग्जाम की देखिए आपको यहाँ पर लिस्ट मिल जाती है, यहाँ पर आपके एग्जाम सेंटर होने वाले हैं। और इसके बाद फ्रेंड्स आपको कुछ इंस्ट्रक्शंस यहाँ पर दिए गए हैं जो कि आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं। तो ये फ्रेंड्स आपका नोटिफिकेशन है जिसके बारे में जो मेन पॉइंट है वो आपको बता दिए हैं। तो हमारा वीडियो पसंद आया है तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर कीजिए। बाकी की जानकारी के लिए ऐसे ही बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारा YouTube channel. Thanks for watching.